खेसारी लाल यादव और समर से भोचपूरी के दो नए दुश्मन नए नहीं एक साल पुरानी दुश्मनी हो चुकी है देरे देरे इनके दुश्मनी को एन्वर्सरी कम्प्लीट होने वाले क्योंकि पिछले साल ऐसा ही एक समय था जब ये दोनों काफी गहरी मित्रता को भु सभी जानते हैं कि खेसारी लाल यादव इन दिनों विवादों के दौर से फिर से गुजर रहे हैं अभी हाल ही में उन्होंने यूपी में फिर्म शूट किये जाने पर ये कह दिया कि वो यूपी के लोगों को रोजगार देते हैं और इस पर पलटवार किया है समर सिंग न देने वाले बयान को सबसिडी का खेल बता दिया है आपको बता दे अगर आप यूपी में पटिकुलर उत्तर प्रदेश में अगर किसी भी फिल्म की शूटिंग करते हैं तो आपको वहाँ पर सरकारे रियायत देती हैं साथ ही साथ आपको अगर कोई चीज मुहया करवानी हैं पटिकुलर किसी अच्छी जगे पे शूटिंग भी करनी है जैसे कि वो अगर सरकार के अधिन है तो वो बड़े ही आसाने से बड़े ही किसी ताम जाम के आपको आसानी से वहाँ पे शूटिंग करने को मिलती हैं इसलिए धीरे-धीरे ही सही हिंदी फिल्म इंडस्ट्र की तरफ से ये बयान नहीं आया कि वो उत्तर प्रदेश के लोगों को रोजगार दे रहें लेकिन खेसारी लाल यादों के टीम की तरफ से ये बयान आ गया है ये बयान जैसे ही आया भाई भोजपुरी इंडस्ट्री दो गुटों में बढ़ गई है कुछ लोग खेसारी के गए दे सकते हैं लेकिन आप ने ये कैसे कहा कि आप ने उत्तर-प्रदेश के लोगों को रोजगार दिया है बलकि रोजगार तो उन्हों ने आपको दिया है यहाँ पर आप फिल्मों की शूटिंग करते हैं सबसीडी पाते हैं और अच्छे से अच्छी जगहों पर खिसारी लाल यादो दोनों पक्के दुश्मन है ऐसे में जब समर सिंग से ये सवाल किया गया रोजगार वाला तो समर सिंग ने खिसारी लाल यादो की बोलती बंद कर दी कि कम से कम हमारे यूपी के लोगों को हमारे अपनों को रोजगार मिले और यहां पर चीजे बड़ी ह कोई सुपरस्टार है जो यूपी में रोजगार दे रहे हैं तो अच्छी बात है यूपी में रोजगार दे आइसे ही बिहार में भी रोजगार दे अरे आप उनको क्या रोजगार दे रहे हैं वो खुद आपको रोजगार दे रहे हैं